हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक स्पेशल रेसिपी। वैसे तो मैं रोटी बना रही हूँ, रोटी बनाते हुए काफ़ी खुश भी नज़र आ रही हूँ, बट ये रोटी की रेसिपी नहीं है, ये है दाल की रेसिपी। जी हाँ, मैं सबके लिए खाना बना रही थी तो आज मैंने एक स्पेशल दाल बनाई है, तो सोचा आप लोग के साथ भी शेयर की जाए ये रेसिपी। तो दोस्तों, ये जो दाल है ना, ये एक मिक्स दाल है, यानी मैं दो दालों को मिक्स करके बनाऊँगी और इसका नाम है टूटी फूटी की दाल। जी हाँ दोस्तों, टूटी फूटी की दाल क्यों कहते हैं वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। दोस्तों, ये दाल बनाने में बहुत ही आसान होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। जी हाँ, अगर आप एक ही दाल बना बना के परेशान हो गए, कुछ अलग बनाना चाहते हो तो आपको ज़रूर इस दाल को ट्राई करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, जब तक मैं सबके लिए खाना तैयार करती हूँ, आप ये टेस्टी दाल बनाना सीख लीजिए। पर दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन से ज़रूर क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, हम लोग ये स्पेशल टूटी फूटी दाल बनाना सीखते हैं। स्पेशल टूटी फूटी दाल बनाने के लिए हमें चाहिए अरहर की दाल आधी कटोरी यानी तुअर की दाल, और आधी कटोरी से आधा हमें चाहिए उड़द की दाल। जी हाँ, आधी कटोरी मैंने यहाँ पे अरहर की दाल ली है तो उसका आधा मैंने उड़द की दाल ली है। इस यही कॉम्बिनेशन रहता है। मैं तीन लोगों के लिए ये दाल तैयार कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए आपको कितनी बनानी है। तो दोस्तों, मैंने ये जो अरहर की दाल है इसको भिगो दी है और साथ ही हम यहाँ पर जो उड़द की दाल है उसको भी साथ में भिगो देंगे। लगभग पंद्रह से बीस मिनट हम इस दाल को भिगोएंगे और उसके बाद दाल को अच्छे से धुलकर साफ़ कर लेंगे। दोस्तों, हमारी दोनों दालें अच्छे से भीग गई हैं और उसके बाद मैंने अच्छे से इन दोनों दालों को धुल लिया है। अब मैं एक प्रेशर कुकर में ये दोनों दोनों दालें हैं वो डालूंगी। मेरी थोड़ी सी ज़बान अटक रही है। दोस्तों, मैंने यहाँ पे स्टील के प्रेशर कुकर का इस्तेमाल किया है। दोस्तों, मैंने एल्युमिनियम के प्रेशर कुकर का इस्तेमाल नहीं किया है। आप भी हो सके तो एल्युमिनियम का बिल्कुल भी यूज़ ना करें, क्योंकि जो एल्युमिनियम होता है, अगर हम एल्युमिनियम के बर्तन का पका हुआ खाना खाते हैं तो उससे लीवर जो होता है उनका फ़िल्टर जो है ख़राब हो जाते हैं, यानी लीवर के जो फ़िल्टर होते हैं वो ख़राब होने का डर होता है। साथ ही खट्टी चीज़ों के साथ एल्युमिनियम बहुत जल्दी रिएक्ट करता है, जो हमारे शरीर के लिए नुकसानदेह है। और एल्युमिनियम किसी भी तरीके से हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, तो एल्युमिनियम को बिल्कुल ही अवॉइड कीजिए। और यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है जो लगभग डेढ़ गिलास है। और उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड करूँगी अपने स्वादानुसार नमक और एक खटाई को। मैं आ, आपको बता दूं कि ये जो टूटी फूटी की दाल होती है इसमें आ, आपको हल्दी नहीं डालनी होती है, ठीक है। आपको हल्दी नहीं डालनी, ऐसे ही बनाना है। अब इस प्रेशर कुकर को हम चढ़ा देंगे। जब हम इसे गैस पे चढ़ाएंगे तो हमें याद रखना है कि इसे हम कम पकाना है, यानी दो सीटी से ज़्यादा हमें गैस को नहीं ऑन रखना है। अगर ये दाल गल गई तो खाने में अच्छी नहीं लगेगी। दाल थोड़ी खड़ी खड़ी होती है, यानी अब पूरी तरह से नहीं गलती है, तभी खाने में मज़ा आती है।
दोस्तों, दो सीटी आने के बाद मैंने गैस ऑफ़ कर दिया है। हमारी दाल बनके तैयार है। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट बनी है, बिल्कुल भी गली नहीं है और ना ही बिल्कुल भी कच्ची है, यानी ना गली है ना पकी है, बिल्कुल परफेक्ट बनी है। अब मैं क्या करूँगी, एक बर्तन में सारी दाल निकाल लूँगी। अब हमें दाल दाल को छौंक मारना है। दोस्तों, अगर आपको दाल गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें पानी थोड़ा सा उबाल कर डाल सकते हैं। दोस्तों, मैंने एक छौंक मारने के लिए एक बर्तन ले लिया है और ये चिमचा लिया है, चमचा, और उसमें डाल दिया है मैंने घी। और मैं अब डालने वाली हूँ दो खड़ी लाल मिर्च। जी हाँ दोस्तों, मैं लाल मिर्च का छौंक लगाऊँगी, जीरा नहीं डालूँगी। अगर आप जीरा ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे जीरा ऐड कर सकते हैं, बट बिना जीरे के भी ये दाल बहुत अच्छी लगती है। तो मैं मिर्च का छौंक मार रही हूँ। हमारी मिर्च पक जाती है बहुत जल्दी, तीस सेकेंड लगते हैं, और उसके बाद मैं इसे दाल में डाल देती हूँ। दोस्तों, अब दाल में डालना है हमें अदरक और हरी धनिया। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना अदरक और हरी धनिया के इस दाल में स्वाद नहीं आता है। तो मैंने छोटी छोटी अदरक काट ली और धनिया काट ली। अब दोनों को मिक्स करेंगे, हमारी दाल बन के तैयार है। और इस दाल का नाम क्या था? टूटी फूटी की दाल। अब मैं आपको बता दूँ इस दाल को टूटी फूटी क्यों कहते हैं। एक्चुअली क्या होता था पहले ज़माने में, जब दाल घर में जो चक्की होती थी, बैठ के जो उस पर पीसते थे, दाल दरते थे, तो जब दरी जाती थी दाल, मतलब दाल को तोड़ी जाती थी, उसके अंदर दरी जाती थी, हमारे यहाँ बोला जाता है। तो जब दरते थे तो दाल के कई टुकड़े हो जाते थे, यानी बड़ी बड़ी दाल जो होती थी, साबुत दाल, वो तो यूज हो जाती थी खाने में, जो दो टुकड़ों में होती थी। जो टूटी फूटी दाल होती थी उसको इकट्ठा करके रख लिया जाता था, और कभी-कभी मिक्स दाल बनाई जाती थी जिसका नाम होता है टूटी फूटी की दाल। दोस्तों, आप मिक्स दाल भी इसे कह सकते हो, बट हमारे यहाँ इसे टूटी फूटी की दाल ही कहते हैं। तो दोस्तों, इस दाल को ज़रूर ट्राई करना और ट्राई करने के बाद अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। मुझे उम्मीद है ये दाल आपको बहुत पसंद आएगी और आपके परिवार को भी ये दाल बहुत पसंद आने वाली है। दोस्तों, हमारा खाना बिल्कुल तैयार है। मैंने बनाया है दाल चावल रोटी सब्जी। रोटी आ, मैंने बनाई है बेसन और गेहूं दोनों की रोटी बनाई है, और मैं दोनों में अच्छे से आ, घी लगाऊंगी और आम भी मैंने रख लिया और मिर्च का अचार बिल्कुल नहीं भूली हूँ मैं। दोस्तों, खाना बहुत ही स्वादिष्ट बना है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। बट एक काम और करोगे तो खाने में स्वाद आ जाएगा। जी हाँ, ये हैं तुलसी के पत्ते, यानी आप पहले भगवान को अर्पित करोगे, अपना खाना बना के बनाकर भोग लगाओगे तो आपकी कभी भी आपका खाना है ना वो कभी कम नहीं पड़ेगा, हमेशा खाने की पूर्ति रहेगी, आपके किचन से कोई भी इंसान भूखा नहीं रहेगा। तो तुलसी ज़रूर डालिए खाने में। और उसके बाद मैं जा रही हूँ भोग लगाने। हमारे यहाँ डेली भगवान का भोग लगता है, तो मैं आ गई हूँ अपने घर के मंदिर में। तो ये मिल लीजिए हमारे भगवान जी से। ये हैं हमारे लड्डू गोपाल, हेलो लड्डू गोपाल। और बगल में है विष्णु भगवान और लक्ष्मी जी, साथ ही हैं शालिग्राम, शंकर भगवान जी, हनुमान जी हैं। सभी देवी देवताएं यहाँ पर उपस्थित हैं और मैं सभी का भोग लगा रही हूँ। मैंने आचमन कर दिया है और ये खाना बन के पूरी तरह से तैयार है। तो भगवान जी जब तक भोग लगाते हैं तब तक हम लोग चलो बाहर आते हैं। तो दोस्तों ये है मेरा आज का वीडियो। I hope मेरा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। दोस्तों, ये टूटी फूटी दाल की जो रेसिपी है, इसे ज़रूर ट्राई करना और ट्राई करने के बाद अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। आप चाहो तो इंस्टाग्राम पे भी अपनी दाल बनाकर मुझे टैग कर सकते हो। मुझे इंतज़ार रहेगा अगर जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करो, मेरे साथ ज़रूर शेयर करो। दोस्तों, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लेकर कोई भी सवाल है तो बेहिचक पूछ लो। अरे दोस्तों से सारे सवाल पूछ लिए जाते हैं तो बेहिचक सवाल करिए, ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा और पहली बार चैनल पर आया तो आपको क्या करना है, नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे क्लिक कर दो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत। घर पे रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.